हेलो फ्रेंड्स, मैं Sonia Bhatia आज आपका फिर से स्वागत करती हूँ मेरे इस यूट्यूब चैनल Aastha aur jyotish gyan में, जिसमें मैं आपको कई धार्मिक और ज्योतिष से जुड़ी बातें बताती हूँ। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको ज्योतिष से जुड़ी सभी महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होती रहें। मंगलवार को लाल रंग का तिलक लगाकर घर से निकलें, बनेंगे सारे बिगड़े काम। मंगलवार hanumanji का दिन है। इस दिन हनुमान चालीसा पढ़ने के साथ पूजन का विशेष महत्व है। ऐसे में माथे पर लगाए जाने वाले तिलक तिलक का दिनचर्या में खास प्रभाव पड़ता है। ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक मंगलवार को लाल रंग या सिंदूरी तिलक लगाने से मंगलकारी होता है, सभी बिगड़े काम बन जाते हैं। ज्योतिष के अनुसार मंगलवार को hanumanji का दिन माना गया है। इस दिन का स्वामी ग्रह मंगल है। मंगल लाल रंग का प्रतिनिधित्व करता है। इस दिन लाल चंदन या चमेली के तेल में घुला हुआ सिंदूर का तिलक लगाने से ऊर्जा और कार्यक्षमता में विकास होता है। मन में प्रसन्नता बनी रहती है। मन की उदासी और निराशा हट जाती है और दिन शुभ बनता है। इस दिन hanumanji को लाल चंदन का तिलक लगाएं और उन्हें लाल रंग का चोला चढ़ाना चाहिए। आस्था से जुड़े इस तिलक को लगाने के कुछ नियम बनाए गए हैं, जैसे तिलक हमेशा स्नान करने के पश्चात स्वच्छ वस्त्र पहनने के बाद ही लगाएं। घर के मंदिर में hanumanji की प्रतिमा के सामने हनुमान चालीसा का पाठ करने के पश्चात ही सबसे पहले सिंदूर में चमेली का तेल मिलाकर hanumanji के चरणों पर लगाएं और फिर उसके पश्चात आप अपने माथे पर या घर के सदस्यों के माथे पर तिलक लगाएं। hanumanji के कंधे पर लगे सिंदूर को प्रसाद स्वरूप अगर आप अपने माथे पर लगाते हैं तो सभी बाधाएं दूर होती हैं और शत्रुओं का नाश होता है। शास्त्रों के अनुसार जब ज्योतिष ग्रह के प्रभाव से बच्चा ज़्यादा जिद्दी हो, चिड़चिड़ा हो, क्रोध अधिक करता हो, माता-पिता या अन्य लोगों की बात नहीं सुनता हो, तो hanumanji के बाएं पैर का सिंदूर मंगलवार या शनिवार को बच्चे के माथे पर लगाएं। ऐसा करने से बच्चे के स्वभाव में बदलाव आने लग जाता है। जिन व्यक्तियों को गुस्सा अधिक आता है उन्हें यह उपाय काफ़ी फायदेमंद है। hanumanji को बल और बुद्धि का दाता माना जाता है। अगर बच्चे को या खुद आपको नज़र या टोक बार-बार लगती हो तो hanumanji के दाहिने पैर का सिंदूर मस्तक पर लगाएं।
आपको नज़र दोष से ज़रूर मुक्ति मिलेगी। तो चलिए मित्रों, आज हमने जाना कि मंगलवार को लाल रंग का तिलक लगाना कितना महत्वपूर्ण होता है। इस प्रकार आप भी अगर अपनी ज़िंदगी में बहुत सी समस्याओं का सामना कर रहे हैं तो आप मंगलवार को hanumanji का तिलक जरूर लगाएं, ताकि आपके बिगड़े काम फिर से बनने लग जाएं और आपके मन में जो बुरे और नकारात्मक थॉट्स आते हैं वह सब आने बंद हो जाएं और एक बार आप फिर से ऊर्जा और उत्साह से भरा जीवन बिता पाएँ। तो चलिए मित्रों, इसी के साथ अब मैं विदा लेती हूँ। अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे इस यूट्यूब चैनल Aastha aur jyotish gyan को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी के साथ मेरे Aastha aur jyotish gyan के दर्शक अगर अपनी कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं तो यह मेरा कॉन्टैक्ट नंबर दिया हुआ है, आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद मित्रों।